हेलो फ्रेंड्स, cwk में आपका स्वागत है। सो, आज हम सेवन्थ पार्ट यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। सिक्स्थ चैप्टर है क्लास इलेवेंथ हिस्ट्री का। सो, यहाँ पे हम दो टॉपिक्स कवर करेंगे, फोर्थ ऑर्डर, न्यू टाउन्स और Cathedral-towns के बारे में हम देखेंगे। सो, इसके बाद बाद यहाँ पे दो पार्ट्स और आएंगे, सो, देखेंगे उनके बारे में भी। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सो, यहाँ पे फोर्थ ऑर्डर के बारे में देख लेते हैं, new towns and towns people के बारे में। सो, हमने first, second and third order के बारे में हम देख चुके हैं। सो, यहाँ पे फोर्थ ऑर्डर। सो, यहाँ पे जो पॉपुलेशन है, ट्रेड है, टाउन्स, वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ। कारण क्या था यहाँ पे कि एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा यहाँ पे एक्सपेंड हो रही थी, जैसा कि हमने लास्ट पार्ट्स में डिटेल में इनके बारे में स्टडी किया था। सो, जो पॉपुलेशन है यूरोप की, अब वो यहाँ पे थाउजेंड बीसी में ये कितनी थी, यहाँ पे 42 मिलियंस थी और 62 मिलियंस हो गई ये 1200 में और 73 मिलियंस हो गई ये 300 एडी में। क्लियर है? सो, यहाँ पे क्या हो रहा था कि जो एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा यहाँ पे एक्सपैंड हो रहा था, उसकी वजह से यहाँ पे जो भोजन की कमी अभी बिल्कुल भी नहीं थी। अब यहाँ पे जो भोजन था वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रोड्यूस किया जा रहा था ह्यूमन ह्यूमंस के द्वारा, और यहाँ पे जो इनका लाइफ स्पैन था, मतलब जीवन जीने की जो अवधि थी, उसमें भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे इंक्रीज देखने को मिला। लाइक अगर पहले लोग यहाँ पे 40 साल यहाँ पे जी रहे हैं, अब यहाँ पे वो 50 साल तक यहाँ पे जी रहे थे। क्लियर है? क्योंकि यहाँ पे जो न्यूट्रिएंट्स जो थे यहाँ पे उन, अब वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुके थे, जिसकी वजह से इंक्रीज हुआ लाइफ स्पैन। सो यहाँ पे जो टाउन थे रोमन एम्पायर के, अब वो नष्ट हो चुके थे, जैसा कि रोमन एम्पायर जब फॉल हुआ लास्ट चैप्टर्स में इसके बारे में हमने स्टडी किया था। लेकिन इलेवेंथ सेंचुरी में क्या हुआ कि जो एग्रीकल्चर जैसे इंक्रीज हुआ, उसके बाद जो टाउन्स है वो फिर से यहाँ पे ग्रो होने लग गए थे। सो जो किसान थे, अब उनके पास यहाँ पे जो वो उगा रहे थे क्रॉप्स, अब उनके पास बहुत ज़्यादा मात्रा में होती थी। अब ऐसे में वो अपनी ज़रूरतों को पूरा भी आसानी से कर लेते थे, उसके बाद भी उनके पास बहुत ज़्यादा अनाज बच जाता था। अब ऐसे में वो क्या करते थे, वो जो सरप्लस ग्रेन्स होता था अब उन्हें वो बेच देते थे। लेकिन अब उन्हें एक ऐसी जगह चाहिए होती है, सेलिंग सेंटर चाहिए थे कि जहाँ पे वो इन ये जो ग्रेन्स हैं उन्हें बेच सकें और उसी जगह पे वो अदर टूल्स और जो क्लॉथ्स हैं जिनकी यहाँ पे उन्हें ज़रूरत होती थी वो यहाँ पे खरीद सकें। क्लियर है? सो एक ऐसी यहाँ पे जगह चाहिए होती थी, जिसकी वजह से यहाँ पे जो पीरियोडिक फेयर्स हैं, मतलब कि जैसे मेले लगते थे कि लोग यहाँ पे इकट्ठे होते थे और अपनी अपनी जगह यहाँ पे जो सामान होता था लेके आते थे वो बेचते थे। क्लियर है, जिसकी वजह से यहाँ पे स्मॉल मार्केट मार्केट सेंटर यहाँ पे बन चुका था। धीरे धीरे यहाँ पे जो टाउन लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे डेवलप होनी शुरू हुई। अब इसमें यहाँ पे एक टाउन स्क्वायर होता था, ठीक है, बहुत बड़ा टाउन होता था, यहाँ पे चर्च होता था, रोड्स यहाँ पे देखने को मिलते थे और यहाँ पे मेनली जो मर्चेंट्स होते थे वो अपनी अपनी यहाँ पे शॉप्स का निर्माण करते थे और यहाँ पे होम्स का निर्माण किया जाता था रहने के लिए। अब यहाँ पे टाउन्स में जो लोग होते थे वो क्या देते थे, यहाँ पे टैक्स दिया करते थे लॉर्ड्स को। पहले वो सर्विस प्रोवाइड किया करते थे, क्लियर है, लेकिन फिर हमने पढ़ा कि मनी इंट्रोड्यूस हुआ, उसके बाद फिर वो जो उनकी ज़मीन होती थी वहाँ पे रहने के लिए, जैसे दुकान करनी है तो यहाँ पे ये टैक्स वसूला करते थे जो लॉर्ड्स होते थे। सो, यहाँ पे जो टाउन्स है, अब यहाँ पे पेड वर्क्स यहाँ पे लोगों को दिया, या मतलब काम इनके द्वारा यहाँ पे प्रोवाइड किया गया लोगों को, और यहाँ पे उन्हें आज़ादी मिलती थी, लॉर्ड्स का कंट्रोल अब इनके ऊपर नहीं रहता था, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे ये टैक्स वसूला करते थे, वो अपना काम जो मर्जी चाहे वो यहाँ पे आके कर सकते थे। सो, ऐसे में यहाँ पे एक बहुत ही प्रचलित यहाँ पे क्वोट हो चुका था, वो क्या था, टाउन एयर मेक्स फ्री, मतलब जो नगर की हवा है वो स्वतंत्र बनाती है। सो, यहाँ पे जो कृषिदास थे वो आज़ाद होना चाहते थे। सो, वो क्या करते थे, वो अपने जो लॉर्ड्स के अंडर जो कार्य करते थे वो वहाँ से भाग जाते थे और यहाँ पे टाउन्स में आके वो छिप जाते थे। सो, ऐसे में यहाँ पे ये जो कृषिदास वो होते थे, अब ये क्या करते थे, अगर तो एक साल प्लस एक दिन अगर तो ये अपने लॉर्ड से यहाँ पे दूर रहे, मतलब जो लॉर्ड्स है इनका यहाँ पे उन्हें ना देख सके, तो ऐसे में ये आज़ाद हो जाते थे। ठीक है, यहाँ पे ये रूल था। सो, बहुत सारे जो लोग थे वो टाउन्स में आके यहाँ पे छिप जाते थे, जो फ्री पीजेंट्स होते थे, ठीक है, जो स्केप्ड सर्फ्स होते थे, और यहाँ पे वो अनस्किल्ड लेबर यहाँ पे ऑब्वियस यहाँ पे प्रोवाइड उनके द्वारा की जाती थी। वो स्किलफुल नहीं थे क्योंकि उनके द्वारा जो कार्य किया जाता था, जैसे ही लॉर्ड्स के द्वारा बोला गया वो वो कार्य किए जाते थे, वो यहाँ पे स्किल्ड नहीं थे किसी पर्टिकुलर फील्ड में। सो, जो बड़े बड़े टाउन्स होते थे वहाँ पे जो पॉपुलेशन थी वो थर्टी थाउजेंड के अप्रोक्सीमेट यहाँ पे देखी जाती थी। सो, ऐसे में यहाँ पे एक फोर्थ वर्ग निकल के सामने आया, फोर्थ ऑर्डर जिसे बोला जाता है टाउन्स का। सो नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं कि काम यहाँ पे किस प्रकार से डिवाइड किया गया था। सो, यहाँ पे जो आधार था इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन का वो था गिल्ड, मतलब कि यहाँ पे श्रेणियों में डिवाइड किया गया था। हर यहाँ पे जैसे क्राफ्ट्स हो गए, इंडस्ट्री हो गया, सभी की यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पे बनी हुई थी, गिल्ड यहाँ पे इनकी टाइप्स बनी हुई थी। जो संस्था थी वो कंट्रोल करती थी कि जो प्रोडक्ट है उनकी क्वालिटी किस प्रकार की होगी, इनके प्राइस क्या-क्या होने चाहिए और किस प्रकार से इन्हें सेल किया जाना चाहिए। सो इस प्रकार से ये सब कुछ डिसाइड किया करते थे। जो गिल्ड हॉल हुआ करते थे, गिल्ड हॉल मतलब कि इस प्रकार के बहुत बड़े-बड़े होते थे उस समय में।
अब यहाँ पे हर टाउन में गिल्ड हॉल हुआ करते थे और जो हेड हुआ करते थे गिल्ड्स के वो यहाँ पे मिला करते थे। सो जैसे बैठकें इनकी होती थी। इलेवेंथ सेंचुरी में नए ट्रेड रूट्स यहाँ पे हुए, वेस्ट एशिया में डेवलप होने शुरू हुए। सो यहाँ पे जो स्कैंडिनेवियन मर्चेंट्स हुआ करते थे वो क्या करते थे, यहाँ पे वो कपड़े के बदले में जो फर्स और जो हॉक्स जो बाज होते हैं इन्हें यहाँ पे एक्सचेंज किया करते थे। कपड़े जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रचलित थे उस समय में, हॉक्स यहाँ पे बाज, ठीक है, इस प्रकार का आई होप आप लोगों को पता ही होगा इसके बारे में। सो, पहले जो क्राफ्ट्समैन थे वो क्या करते थे, वो ट्रैवल करते थे मैनर टू मैनर, मतलब कि जो लॉर्ड्स के घर होते थे उन्हें मैनर बोला जाता था, एक मैनर से दूसरे मैनर जाते थे। सो इस प्रकार से वो अपना यहाँ पे सामान बेचा करते थे। लेकिन अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा आसान हो चुका था एक जगह पे सेटल होना और अपना जो गुड्स है वो प्रोड्यूस करना और उसे ट्रेड करना या उसे बेचना खरीदना, ये सब कुछ यहाँ पे चलता रहता था। बहुत सारे टाउन्स ग्रो, ग्रो होने शुरू हुए, व्यापार यहाँ पे बहुत तेज़ी के साथ यहाँ पे फैलता गया। जो टाउन मर्चेंट्स थे अब ये बहुत ज़्यादा अमीर हो चुके थे और पावरफुल हो चुके थे, और ये जो थे चैलेंज कर रहे थे जो नोबिलिटी की पावर होती थी, मतलब जो लॉर्ड्स होते थे अब वो बहुत ज़्यादा पहले पावरफुल होते थे। लेकिन अब यहाँ पे ये जो मर्चेंट लोग थे जो पीजेंट हुआ करते थे, जैसा कि हमने दो पार्ट्स में इन्हें देखा था, एक तो थे फ्री पीजेंट और दूसरे थे यहाँ पे सर्फ्स, ठीक है, जिसके बारे में हमने लास्ट में देखा था। अब यहाँ पे जो फ्री पीजेंट हुआ करते थे वो क्या थे, यहाँ पे जैसे व्यापार उनके द्वारा किया गया, अब वो बहुत ज़्यादा अमीर हो चुके थे, पावरफुल हो चुके थे, अब वो भी यहाँ पे लॉर्ड्स के ही लेवल पे आ चुके थे। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो Cathedral-टाउन के बारे में देख लेते हैं। ट्वेल्थ सेंचुरी में बहुत बड़े बड़े चर्च हुआ करते थे जिन्हें कैथेड्रल्स बोला जाता था, और मेनली ये फ्रांस में बनाए जाते थे, ठीक है। सो यहाँ पे इस प्रकार के बहुत बड़े बड़े कैथेड्रल्स देखने को मिलेंगे। सो जो अमीर मर्चेंट होते थे वो क्या करते थे, उनके पास बहुत ज़्यादा धन दौलत होती थी, वो डोनेशन दिया करते थे चर्चिस को कि वो ऐसे बहुत बड़े बड़े यहाँ पे उनके द्वारा कैथेड्रल्स का निर्माण किया जाए। सो कैथेड्रल्स यहाँ पे स्टोन्स के बनाए जाते थे और यहाँ पे बहुत साल लगते थे इन्हें कंप्लीट होने में। अब जब ये बन रहे होते थे सो इसके आसपास का जो एरिया होता था वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे रहने लग जाते थे, पॉपुलेटेड एरिया बन जाता था। जैसे ही ये कंप्लीट होता था सो वहाँ पे ये तीर्थ यात्रा का स्थान बन जाता था। बहुत सारे स्मॉल टाउन्स यहाँ पे डेवलप होने शुरू हुए इसके आसपास।
कैथेड्रल्स यहाँ पे डिज़ाइन किए जाते थे इस प्रकार से कि जो प्रीस्ट की जो वॉइस होती है, जो पादरी की आवाज़ होती है, वो हर तक हर, हर एक तक यहाँ पे पहुँच पाए, ठीक है। सो इसलिए यहाँ पे बहुत जैसे इनकी अगर ऊंचाई देखी जाए तो बहुत ज़्यादा ऊंची होती थी, अगर कोई बोलता था तो उनकी आवाज़ जो होती थी वो गूंजती थी यहाँ पे। सो ऐसे में वो दूर जितनी मर्जी हो वहाँ तक वो आसानी से उनकी जो आवाज़ है वो पहुँच जाए। क्लियर है। सो इस प्रकार से यहाँ पे बनाए जाते थे, इनका निर्माण किया जाता था। सो स्टेन्ड ग्लास का यहाँ पे यूज़ किया जाता था विंडोज़ पे, ठीक है। सो आगे देखेंगे हम, स्टेन्ड ग्लास यहाँ पे जो विंडो होती थी वहाँ पे क्या थी, यहाँ पे नरेट किए जाते थे, बनाई जाती थी, जैसे बहुत सारी स्टोरीज हुआ करती थी बाइबल्स की पिक्चर्स के थ्रू। सो ऐसे में जो अनपढ़, जो अशिक्षित लोग हैं वो भी आसानी से इन्हें पढ़ पाएँ। क्लियर है किस प्रकार की होती थी, जैसे विंडो यहाँ पे ग्लासेस होते थे, सो उनके ऊपर इस प्रकार से पिक्चर्स बनाई जाती थी कि जो अनपढ़ लोग हैं वो भी आसानी से समझ सकें कि एक्चुअल में क्या होता है ये। क्लियर है। सो सनसेट के बाद यहाँ पे जब कैंडल्स यहाँ पे जलाई जाती थी, मोमबत्तियाँ, जो लोग बाहर होते थे उन्हें भी यहाँ पे जो तस्वीरें होती थी विंडोज़ के ऊपर वो दूर से दिख जाती थी। सो इस प्रकार से इनका निर्माण यहाँ पे किया गया था। क्लियर है। सो यहाँ पे Cathedral-towns का यहाँ पे मैप जो सेवनटीन सेंचुरी में, सेंचुरी का यहाँ पे क्लियर है। सो आई होप आपको यहाँ पे पार्ट समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना। Have a fantastic day.